नमस्कार, स्वागत है LNMU Notes में। तो इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं stationary waves के बारे में, ठीक है। अ, Bihar के लिए जो ग्रेजुएशन का सिलेबस जारी हुआ है उसमें फिजिक्स एम जे सी टू या फिर एम आई सी टू के बारे में बात करें तो, या फिर फिजिक्स मेजर कहिए या फिर फिजिक्स माइनर कहिए, दोनों में ये stationary wave है। एक में यूनिट वन में है, एक में यूनिट टू में है। तो दोनों का वही चीज़ है, अ, हमारे पास waves एंड ऑसिलेशन के अंदर ही है। तो इस चीज़ को हम लोग क्लियर करेंगे। आज हम लोग जो है वो देख रहे हैं stationary wave क्या है, बनता कैसे है, यानी formation of stationary wave. उसके बाद नोड्स, Antinode, ये सारा चीज़ क्या होता है। फिर हम लोग जो है वो उसको देखेंगे, उसका जो प्रॉपर्टीज़ या फिर characteristics, क्या-क्या इंपॉर्टेंट charactistics या प्रॉपर्टी है stationary wave या फिर standing wave का। वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है, तो वीडियो को आप जो है वो नोट्स बनाने से ज़्यादा ज़रूरी है आपको वीडियो समझना, क्योंकि नोट्स में इसमें जो है वो बहुत ज़्यादा थ्योरी है और इतना थ्योरी आप एग्ज़ाम में लिखने जाइएगा, नोट्स के हिसाब से पूरा कॉपी पेस्ट कीजिएगा तो आपको बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। इससे अच्छा आप पहले समझ लीजिए, समझने के बाद जो है वो आप छोटा-छोटा करके लिख सकते हैं। कुछ-कुछ जो है वो चीज़ जो है, जैसे कि यहाँ पे समझाने के लिए बहुत बड़ा फिगर, बहुत ज़्यादा फिगर बनाया गया है, तो आप उसको शॉर्ट में बना सकते हैं अगर आप समझ जाते हैं तो वो चीज़ भी आपको बता दिया जाएगा। और एक बात कि इस वीडियो में हम लोग जो है वो एक सिमुलेशन यानी दूसरे वीडियो का इस्तेमाल करने वाले हैं standing wave को समझने के लिए। जो अभी आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है वही वीडियो हम लोग फिगर को देखने के बाद देखेंगे कि उसमें waves जो हम लोग बनते हुए देख रहे हैं फिगर के थ्रू, उसमें देखेंगे सिमुलेशन के थ्रू थोड़ा सा विजुअलाइजेशन, इमेजिनेशन, कल्पना करने की कोशिश करेंगे कि कैसा standing wave है, कैसा बन रहा है, कैसे बन रहा है। तो सबसे पहले हम लोग डेफिनेशन देखते हैं, standing wave का डेफिनेशन क्या है। तो जब दो simple harmonic waves same amplitude, frequency और टाइम पीरियड का, दो simple harmonic waves same amplitude, frequency, time period जिसका, अ, क्या है, सबका बराबर है, travel in a bounded medium, एक बाउंडेड मीडियम में ट्रेवल करता है लेकिन अपोजिट डायरेक्शन में, ठीक है। कहने का मतलब यह है एक waves इस तरह से जो है वो इधर से जो है वो क्या कर रहा है, यहाँ पे ट्रेवल कर रहा है, और दूसरा वेव जो है वो इस तरह से ट्रेवल कर रहा है इस डायरेक्शन में। एक राइट में जा रहा है तो दूसरा लेफ्ट में जा रहा है, और दोनों क्या कर रहा है, ट्रेवल कर रहा है, ऑसिलेट कर रहा है, वाइब्रेट कर रहा है, जो भी है आपका। दोनों का amplitude, फ्रीक्वेंसी, टाइम पीरियड वगैरह क्या है, सेम है। यहाँ तक आए। बाउंडेड मीडियम यहाँ पे लिखा हुआ है, बाउंडेड मीडियम क्या है वो समझ लीजिए। मान लीजिए ये एक लाइन है, ये एक लाइन है और किसी वेव को, किसी वेव को कह दिया गया, किसी वेव को कह दिया गया कि आप भैया इसी लाइन पे ही क्या करिए, ट्रैवल करिए, इसी लाइन पे आप यात्रा करते रहिए हमेशा। यही आपका क्या है, कांस्टेंट। इसको क्या कर दिए, इस लाइन पे, इस लाइन पे क्या कर दिए, मान लीजिए कांस्टेंट कर दिए कि ये जो waves है ट्रैवल करेगा वो एक ही लाइन पे ट्रैवल करते रहेगा। तो इसको हम लोग लीनियर मीडियम करेंगे, लीनियर मीडियम कहेंगे। एक ही लाइन पे इसको क्या कर दिए, कांस्टेंट कर दिए ट्रैवल करने के लिए, तो इसको हम लोग लीनियर मीडियम कहेंगे। अब लीनियर मीडियम तो हो चुका है, अब लीनियर बाउंडेड मीडियम क्या है, तो यही लीनियर मीडियम, यही लीनियर मीडियम को जब बाउंड कर दे यानी लिमिट लगा दे इस पे, ये लीनियर मीडियम यहाँ पे जो है वो क्या था, एक लाइन था हम लोगों ने लिया। अब इस लाइन को मान लीजिए कोई, अ, स्ट्रिंग रस्सी है या फिर कुछ है, उसको क्या कर दिए, लिमिट कर दिए, किसी चीज़ पे कहीं पे एंड एक पॉइंट बना दिए, उसको लिमिट कर दिए, कोई साइज, अ, कोई लेंथ वगैरह दे दिए मान लीजिए, तो वही चीज़ हो गया लीनियर बाउंडेड मीडियम। वही मीडियम हो गया लीनियर बाउंडेड मीडियम, जहाँ पे इस मीडियम को हम लोगों ने क्या किया, बाउंड कर दिया। ठीक है, तो, अ, उम्मीद करते हैं आप समझ गए होंगे लीनियर बाउंडेड मीडियम। जैसे कि आप लोगों को यूनिट टू में मेजर फिजिक्स का लिखा हुआ है, in a linear bounded medium, stationary wave in a linear bounded medium, ऐसे कुछ लिखा हुआ है टॉपिक। ठीक है, तो वो हो गया वहाँ तक। तो हम लोग कहाँ थे, हम लोग थे कि दो waves है, एक ऐसे जा रहा है इस तरफ से और दूसरा ऐसे जा रहा है इस तरफ से, दोनों का डायरेक्शन अलग-अलग है, amplitude, फ्रीक्वेंसी, टाइम पीरियड सब सेम है। तो दोनों का जो सुपरपोजिशन होगा, दोनों मिल के जो waves बनाएगा वो ऐसा दिखता है कि स्टेशनरी है, रुका हुआ है। ऐसा waves को हम लोग बोलते हैं, this waves is called stationary wave या फिर standing wave. ठीक है, दोनों waves के मिलने के बाद जो रिजल्टेंट वेव बनता है वो वेव, वेव हम लोगों को स्टेशनरी, स्टैंडिंग टाइप का दिखाई देता है। यानी कि स्टैंडिंग मतलब यहाँ पे समझिए कि जो, अ, मतलब वो ऑसिले, जो वाइब्रेशन है, सिंपल हार्मोनिक मोशन वो तो करेगा, लेकिन वो उसका जो पोजीशन है पार्टिकल का वो वही रहेगा, वो चेंज नहीं हो रहा होता है। ठीक है, एक ही जगह पे और मोशन करेगा, एक ही जगह पे मोशन, मोशन तो करेगा, एक ही जगह पे मोशन करेगा, आगे नहीं जाएगा ना पीछे जाएगा वो अपने पॉइंट से। ठीक है, स्टैंडिंग का मतलब ऐसे समझिए या स्टेशनरी का मतलब ऐसे समझिए, इसी तरह से दिखाई देता है, इसीलिए यहाँ पे स्टेशनरी नाम रखा गया है। The formation of stationary waves is due to the superposition of the two identical waves on the particles of the medium. दो पार्टिकल, सॉरी, दो waves का सुपरपोजिशन होता है, दो या जो stationary waves है वो बनता कैसे है, या formation of stationary wave बता रहा है कैसे बनता है, is due to the superposition of दो आइडेंटिकल वेव। ठीक है, दो आइडेंटिकल वेव कहने का मतलब है कि, अ, दो अनु-, दोनों आइडेंटिकल कहने का मतलब यह है दोनों का amplitude, फ्रीक्वेंसी, ये सारा चीज़ क्या है, सेम है। तो दो आइडेंटिकल वेव जब सुपर इम्पोजि-, सुपर पोजीशन करता है तो जो रिजल्टेंट वेव बनता है उसको stationary wave बोलते हैं। एक और ये याद रखिएगा, एक वेव जो है वो जिस डायरेक्शन में जा रहा है दूसरा वेव उसके उल्टे डायरेक्शन में होगा, ठीक है। तो stationary wave का डेफिनेशन आप जो है वो समझ गए होंगे क्या है, यहाँ पे क्या लिखा हुआ। अब formation यानी stationary wave बनेगा कैसे, कैसे बनेगा उसका अगर स्टेप वाइज प्रोसेस समझना है तो सबसे पहले हम लोगों को, अ, waves के बारे में समझ लेते हैं कि कैसा हम लोग क्या रिप्रेजेंटेशन यूज़ करने वाले हैं, क्या लिखने वाले हैं। तो देखिए ये फिगर, ये फिगर और ये फिगर, तीनों फिगर सेम है, ये तीनों फिगर सेम है। तीनों में क्या है, हम लोगों ने एक वेव, एक वेव या फिर ऑसिलेशन कहिए, यहाँ में हम लोगों ने लिया हुआ है, ठीक है, तीनों सेम है। और इसमें क्या है, हम लोगों ने फेज में लिया है, इसमें हम लोगों को फेज में लिया है यानी पाई में कहिए या फाई में, ठीक है। और यहाँ पे हम लोगों ने लैम्डा में लिया है, यहाँ पे हम लोगों ने लैम्डा में लिया है, यहाँ पे हम लोगों ने टाइम में लिया है, टी में लिया है, ठीक है। तो जब भी हम लोग अगर मान लेते हैं कि, अ, जैसे यहाँ से यहाँ तक एक लैम्डा है, लैम्डा है यहाँ से यहाँ तक लैम्डा, ठीक है, तो लैम्डा यहाँ से यहाँ तक है, तो यहाँ से यहाँ तक का दूरी कितना है, लैम्डा बाई फोर। फिर यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक का दूरी कितना है, लैम्डा बाई टू। यहाँ से यहाँ तक का दूरी कितना है, थ्री लैम्डा बाई फोर। इसी तरह से यहाँ तक क्या है, लैम्डा है, ठीक है। ये वन लैम्डा बाई फोर, ये टू लैम्डा बाई फोर, ये थ्री लैम्डा बाई फोर, ये फोर लैम्डा बाई फोर। तो फोर लैम्डा बाई फोर यानी कि फोर से फोर कट गया तो लैम्डा, ठीक है। तो यही चीज़ है लैम्डा यहाँ पे। और सेम चीज़ उसी चीज़ को देखिए, लैम्डा बाई फोर जहाँ पर है, लैम्डा बाई फोर जिस जितना डिस्टेंस है यहाँ से यहाँ तक, जीरो से लेके यहाँ तक क्या है डिस्टेंस, लैम्डा बाई फोर। तो जीरो से लेके यहाँ तक डिस्टेंस है टी बाई फोर, यानी कि जहाँ पे लैम्डा बाई फोर लिखेंगे वहाँ पे टी बाई फोर ले लेंगे टाइम, ठीक है। तो इससे कोई कन्फ्यूजन होना नहीं चाहिए। इसी तरह से हम लोग जो है वो क्या करेंगे, इंटरप्रेट करेंगे हमारे जो भी फिगर है, जो formation है, हम लोग समझने वाले हैं उसको। तो यहाँ क्या किया गया है, to understand the formation of a stationary wave consider two identical, यानी कि इंसिडेंट एंड रिफ्लेक्टेड वेव। हम लोग दो वेव ले रहे हैं, एक इधर से जाएगा तो दूसरा इधर से आएगा, वही चीज़ कह रहा है। बार बार अलग चीज़ लिखा जाता है, इसका मतलब ये नहीं कि समय, अ, चीज़ बदल जाएगा, वही चीज़ है। वो waves ले रहे हैं ए और बी, दो waves ले रहे हैं ए और बी, यानी कि, अ, वन या टू, दो waves ले लीजिए, चाहे इसका नाम ए दे दीजिए चाहे इसका नाम बी दे दीजिए, कुछ भी दे दीजिए, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बस आपको समझना ज़रूरी है। अपोजिट डायरेक्शन में ट्रेवल कर रहा है सेम स्पीड के साथ along the same straight line, एक ही स्ट्रेट लाइन के अबाउट, ठीक है, एक ही लाइन पे जो है वो क्या कर रहा है, दोनों waves ट्रेवल कर रहा है, कर रहा है दोनों अपोजिट डायरेक्शन में।
टाइम पीरियड हम लोग क्या ले रहे हैं, टी। ईच वेव का जो, अ, दोनों वेव का जो टाइम पीरियड है वो टी है एंड द वेव लेंथ है वो लेमदा है। वेव लेंथ क्या है, लेमदा है, ये हम लोग ले रहे हैं। अब आगे बढ़ते हैं फिगर की तरफ। फिगर में क्या है, कैसे जो है, अ, समझ लेते हैं, सभी को एक ही चीज़ में समझने का कोशिश करेंगे। और ये जो फिगर जैसे बनाया गया है तो इन दोनों फिगर को आप एक ही फिगर में दिखा सकते हैं। फिर ये जो तीन फिगर है, इन तीनों फिगर को आप एक ही फिगर में दिखा सकते हैं। तो अगर समझ लीजिएगा तो आपको आसानी होगा। इतना बड़ा फिगर जो यहाँ से यहाँ तक आपको लंबा फिगर दिखाई दे रहा है, इतना बनाना नहीं पड़ेगा। आप दो ही तीन फिगर में ये सारा फिगर बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो जैसा कि हम लोग यहाँ पे देख रहे हैं, अगर हम लोग इसको थोड़ा सा जूम करते हैं और जो है यहाँ पे देखिए t is equal to zero पे पहले हम लोगों ने क्या देखा, कहाँ पे देखा, t is equal to zero पे जब समय जीरो था, जब समय टाइम जीरो था, तब ये इंसिडेंट वेव समझ लीजिए, ये वेव का, ये वेव हमारे पास कुछ ऐसा है, ठीक है, ये वेव हमारे पास कुछ ऐसा है, ठीक है। और रिफ्लेक्टेड वेव जो यहाँ से रिफ्लेक्ट होके आया वो वेव हमारे पास कुछ ऐसा है, ये इस तरफ से है, ठीक है, ये इस डायरेक्शन में है और ये है इस डायरेक्शन में। ये हमारे पास जो रेड वाला वेव है वो इस डायरेक्शन में है और ये जो ब्लू वाला वेव है हमारे पास वो इस डायरेक्शन में है, ठीक है। तो अब इन दोनों का जो सुपर पोजीशन होगा, इन दोनों का जो सुपर पोजीशन होगा, इस वेव का, इस वेव का और इस वेव का जो सुपर पोजीशन होगा, दोनों मिल के जो वेव बनाएगा वो कैसा वेव बनाएगा, तो दोनों मिल के जो वेव बनाएगा वो कोई वेव ही नहीं बनाएगा। अब कैसे नहीं बनाएगा, तो देखिए इसका amplitude पे ध्यान दीजिए, इसका amplitude और इसका amplitude बराबर amplitude है, ये तो आपको पता ही है कि दोनों का बराबर amplitude बराबर फ्रीक्वेंसी, ये सारा चीज़ होना चाहिए। तो ये इसका amplitude बराबर है, यहाँ पे इसका amplitude बराबर है, इसका अपोजिट डायरेक्शन है, दोनों का क्या है, अपोजिट डायरेक्शन है। तो ये amplitude बराबर है, डायरेक्शन अपोजिट है, तो दोनों एक दूसरा को कैंसिल कर देगा, यानी कि डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस यहाँ पे हम लोगों को दिखाएगा। ऐसे हम लोग समझ सकते हैं डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस, यानी कि ये waves, ये amplitude, ये amplitude दोनों को कैंसिल कर देगा, दोनों क्या है, एक दूसरा का अपोजिट है, इक्वल है, कैंसिल कर दिया तो हम लोगों को कोई वेव देखने को मिलेगा ही नहीं, एक स्ट्रेट लाइन मिलेगा जो कि यहाँ पे दिखाया गया है स्ट्रेट लाइन। ये स्ट्रेट लाइन इन दोनों के वेव वन का और वेव टू का, वेव वन और वेव टू जब जुड़ जाएगा, जब मिल जाएगा तो वो एक स्ट्रेट लाइन बनाएगा। कहाँ, कब, t is equal to zero पे, समय जब जीरो रहेगा तब, ठीक है, समय जब जीरो रहेगा तब का बात किया जा रहा है। ये हमारे पास रिजल्टेंट वेव है, इन दोनों waves को मिलने के बाद जो रिजल्टेंट वेव बनता है वो एक स्ट्रेट लाइन बनेगा। और स्ट्रेट लाइन बनने का मतलब है कि यहाँ पे जो भी हम लोगों ने पॉइंट लिया है P one, P two, P three, P four, P five, P six और सेवन, वन से लेके सेवन तक हम लोगों ने पॉइंट लिया हुआ है।
तो इस पॉइंट में आपको देखने वाला बात यह है कि इस स्ट्रेट लाइन यानी रिजल्टेंट वेव में जो रिजल्टेंट वेव या फिर जो पैटर्न बना वो एक स्ट्रेट लाइन बना, और इस स्ट्रेट लाइन, इस स्ट्रेट लाइन पे जितना भी पार्टिकल है, जो भी पॉइंट्स है, वो सारा का सारा अपने मीन पोजीशन पे है, यानी कि फिक्स पॉइंट पे है, ना इधर हिल रहा है ना इधर हिल रहा है, किधर भी कोई डिस्प्लेसमेंट नहीं हो रहा है। स्ट्रेट लाइन कहने का मतलब ये हुआ। Time t is equal to zero पे हम लोगों ने देखा। अब थोड़ा सा समय आगे बढ़ाते हैं तो टी बाई फोर पे चलेंगे और टी बाई फोर पे जब वेव को देखेंगे, यानी कि हम लोगों ने देखिए क्या कहा था, T by four, T by four पे लेमदा बाई फोर, यानी लेमदा जो है वो लेमदा बाई फोर, यानी जो वेव हम लोगों ने लिया वो लेमदा बाई फोर से आगे हो चुका है, बढ़ चुका है लेमदा बाई फोर पे। देखिए मान लीजिए यहाँ से कोई वेव जो है वो यहाँ से कोई वेव ऐसे स्टार्ट हुआ था, ठीक है, तो यहाँ से कोई वेव स्टार्ट हुआ था तो यहाँ से यहाँ तक एक लेमदा है, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक एक लेमदा, यहाँ से यहाँ तक एक लेमदा। तो इसको अगर हम लोग चार भाग में बांटें, चार भाग में बांटें तो कैसे बांटेंगे, ये हो गया इसका दो भाग और इसका दो भाग, ठीक है, तो ये एक दो तीन चार, चार भाग में बटा। तो ये यहाँ से यहाँ तक का जो दूरी है, यहाँ से यहाँ तक का जो दूरी, यहाँ से यहाँ तक का जो दूरी, वो हुआ लेमदा बाई फोर, वो हुआ क्या, लेमदा बाई फोर। यहाँ से यहाँ तक का दूरी क्या हुआ, लेमदा बाई फोर। तो इतना दूरी आगे बढ़ गया, यानी कि अब पहले यहाँ से जो स्टार्ट हुआ था अब वो यहाँ से स्टार्ट होगा, ठीक है, अब वो यहाँ से स्टार्ट होगा। तो समझ गए, lambda by four, T by four पे लेमदा बाई फोर दूरी आगे बढ़ चुका रहेगा waves जो भी रहेगा, ठीक है। तो इसी तरह से समय आगे बढ़ेगा तो waves का पॉइंट जो है वो आगे बढ़ते जाएगा, वो आगे बताने का जरूरत नहीं पड़ेगा, ऐसा जो है हम लोग उम्मीद कर रहे हैं। तो अब क्या होगा, ये जो हमारे पास इंसिडेंट वेव था उसको हम लोगों ने कुछ ऐसा देखा, ठीक है, इंसिडेंट वेव को हम लोगों ने कुछ ऐसा देखा, और जो रिफ्लेक्टेड वेव था उसको हम लोगों ने कुछ ऐसा देखा, इसी तरह से, इसी तरह से हम लोगों ने देखा, इसी तरह से हम लोगों ने देखा। और ये जो फिगर है, इस ये जो फिगर है इसको आप यहीं पे बनाइए, ठीक है, ये वाला फिगर, ये वाला फिगर और ये वाला फिगर तीनों एक ही लाइन पे बनाना है, तीनों एक ही लाइन पे बनाना है, ये तीनों क्या है, एक ही लाइन पे बनाना है। आप यहीं पे सारा कुछ दिखा सकते हैं, ठीक है, यहीं पे सारा कुछ दिखा सकते हैं। अगर आपके पास कलर अलग-अलग है तो तीनों एक ही चीज़ पे दिखा सकते हैं। हमारे पास क्या है, जब हम लोग ब्लैक एंड वाइट करते हैं, अ, PDF स्कैन करने के बाद ब्लैक एंड वाइट होता है तो सारा ब्लैक हो जाता है, इसीलिए हम लोगों ने क्या कहा, कंफ्यूजन ना हो ज़्यादा तो सबको अलग-अलग कर दिया है, या फिर हम लोगों ने जो बुक फॉलो किया उसमें भी ऐसा किया गया है तो हम लोग उसी को फॉलो कर रहे हैं, ठीक है। तो दोनों में वो फिट बैठता है, इसीलिए इसको लेके चल रहे हैं। तो एक वेव ये है और इस ये जो वेव दिखा रहा है वो यहीं पर है, यहीं पे समझिए, ठीक है, यहीं पर, इसी पर है, ठीक है, इसी पर है, लेकिन अलग कलर से दिखाना पड़ेगा, इसी पर है लेकिन अलग कलर से हम लोग को दिखाना पड़ेगा। अगर आप अलग कलर इस्तेमाल करते हैं तो उस पर दिखा सकते हैं, नहीं तो आप अलग से दिखाइएगा तब जाके क्लियर होगा, ठीक है। तो ये वेव इस तरफ से आ रहा है और ये वाला वेव इस तरफ से जा रहा है, दोनों का डायरेक्शन अपोजिट है जो कि डिफिनेशन के हिसाब से है।
तो दोनों जो सुपर इम्पोज करेगा, दोनों जो मिलेगा, तो मिलने के बाद ये ए वाला वेव है, ये बी वाला वेव है, यानी कि ये पहला वेव, ये दूसरा वेव, दोनों जब मिलेगा तो हम लोग को कुछ ऐसा पैटर्न, ऐसा पैटर्न हम लोगों को देखने को मिलेगा, कुछ ऐसा पैटर्न देखने को मिलेगा। और इस पैटर्न में जो amplitude हम लोगों को मिल रहा है, ये वाला जो amplitude मिल रहा है, ये जो amplitude मिल रहा है, ठीक है, ये amplitude इन दोनों के amplitude का डबल होगा, यानी कि इसका जो amplitude रहेगा और इसका जो amplitude रहेगा, इन दोनों का प्लस हो जाएगा और ये रिजल्टेंट हमारे पास ऐसा दिखेगा, ठीक है, समझ गए होंगे। और Antinode node पॉइंट वाला जो है वो अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे तो यहीं पे बात कर सकते हैं, कर देते हैं, ख़त्म ही हो जाएगा Antinode और node का बात। तो देखिए ये waves बन रहा है रिजल्टेंट वेव, ये क्या बन रहा है, एक रिजल्टेंट वेव, दो waves के, दो waves के सुपर इम्पोजिशन के जो रिजल्टेंट वेव है उसका पैटर्न कुछ ऐसा हम लोगों को देखने को मिला। कब, टी बाई फोर पे, टी बाई फोर पे, ये टाइम हम लोग टी बाई फोर लिए हुए हैं, तो टी बाई फोर पे कुछ ऐसा पैटर्न हम लोगों को देखने को मिला। अब इसमें देखिए ये जो पी टू पॉइंट है, पी फोर है और सिक्स है, यानी पॉइंट टू फोर और सिक्स है, ये फिक्स रह रहा है, ठीक है। इसको देखिए सिक्स फोर और two, two four six, six four two, ये पॉइंट, ये पॉइंट देखिए, ये पॉइंट हिल ही नहीं रहा अपने जगह से। ये पॉइंट देखिए यहाँ पे जहाँ था यहाँ पे वही है, यहाँ पे वही है, यहाँ पे वहीं पे है, यहाँ पे वहीं पे है, यहाँ पे वहीं पे है, अपने पॉइंट को ये छोड़ ही नहीं रहा अपना जगह को, अपना जगह को ये क्या कर रहा है, नहीं छोड़ रहा है। यहाँ पे ये जो पॉइंट है पी टू फोर और सिक्स, या फिर आगे जो भी पॉइंट हम लोगों को मिलेगा, अगर waves को आगे बढ़ाएंगे तो ऐसा कुछ पॉइंट हम लोगों को मिलेगा जो अपने पोजीशन को छोड़ेगा ही नहीं, अपने पोजीशन पे ही रहेगा और हिले डुलेगा भी नहीं, मतलब कोई डिस्प्लेसमेंट भी नहीं कर रहा, डिस्प्लेसमेंट नहीं कर रहा, ऑब्वियसली हिल नहीं रहा है, कुछ कर ही नहीं रहा है तो डिस्प्लेसमेंट नहीं हो रहा है, ठीक है। तो ऐसा पॉइंट जहाँ पे जो पॉइंट क्या है, फिक्स है, जहाँ पे डिस्प्लेसमेंट जीरो है, जहाँ पे क्या है, डिस्प्लेसमेंट जीरो है, उसको हम लोग बोलेंगे node. यानी ये जो पॉइंट है वो node है। ये क्या, ये कौन सा पॉइंट है, वो node है, ठीक है। इसको हम लोग बोलेंगे node पॉइंट, ठीक है। ये node है। node क्या है, कौन सा पॉइंट, ऐसा पॉइंट जहां पे डिस्प्लेसमेंट जीरो रहेगा, डिस्प्लेसमेंट क्या रहेगा, जीरो रहेगा और स्ट्रेन मैक्सिमम रहेगा। डिस्प्लेसमेंट जीरो रहेगा यानी amplitude जीरो कह दीजिए या फिर डिस्प्लेसमेंट जीरो कह दीजिए, वहाँ पे जीरो रहेगा और strain, S T R A I N, strain zero, uh, maximum रहेगा, ठीक है। तो ये node पॉइंट हो गया जो हिल डोल नहीं कर रहा है, displacement zero. Node, N O D E, node, ये node पॉइंट है। node को ऐसे याद रखिए, node मतलब नो डिस्प्लेसमेंट, कोई डिस्प्लेसमेंट नहीं होने वाला पॉइंट है वो, जीरो डिस्प्लेसमेंट वाला पॉइंट node पॉइंट, ठीक है।
अब इसी के ठीक उल्टा होता है Antinode, ठीक है, इसी के ठीक उल्टा होता है Antinode. अब Antinode क्या है, तो देखिए node में क्या था, डिस्प्लेसमेंट जीरो था, तो इसका उल्टा डिस्प्लेसमेंट मैक्सिमम। तो Antinode वो पॉइंट होगा जहाँ पे डिस्प्लेसमेंट मैक्सिमम होगा। तो यहाँ पे कौन-कौन सा पॉइंट हम लोग को दिखाई दे रहा है, ये पॉइंट दिखाई दे रहा है जहाँ पे मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट है, मैक्सिमम amplitude है। देखिए यहाँ पे एक मैक्सिमम amplitude वाला पॉइंट दिखा रहा है, ये वाला, ठीक है। तो ए एन टू यहाँ पे लिख दिए हैं हम लोग, यहाँ पे ए एन थ्री लिखा हुआ है, या फिर वन लिखिए, कुछ भी कहिए, जितना हम लोग को मिल रहा है उतना वन टू थ्री के हिसाब से लिख सकते हैं। ए एन यानी Antinode को दिखा रहे हैं, एन यानी node को दिखा रहे हैं, ठीक है। ए एन यानी Antinode को दिखा रहे हैं, एन यानी node को दिखा रहे हैं। तो node हो गया जीरो डिस्प्लेसमेंट वाला पॉइंट, जहाँ पे कोई डिस्प्लेसमेंट नहीं है, फिक्स पॉइंट है वो। और Antinode हो गया जो मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट वाला, मैक्सिमम amplitude वाला पॉइंट, Antinode. और वहाँ पे node में मैक्सिमम स्ट्रेन और यहाँ पे मिनिमम स्ट्रेन, ठीक है, वहाँ पे मैक्सिमम स्ट्रेन और Antinode में मिनिमम स्ट्रेन। ये सारा चीज़ प्रॉपर्टी में लिखा गया है, उसको लाइन बाय लाइन आप पढ़ सकते हैं, लिख सकते हैं, प्रॉपर्टी में सारा कुछ दिया गया है। आगे बढ़ते हैं तो देखिए t is equal to zero पे हम लोगों को क्या मिला था, रिजल्टेंट स्ट्रेट लाइन मिला था। ठीक उसी तरह हम लोगों के पास t बाई टू पे भी मिलेगा, तो t बाई टू पे भी इसके उल्टा हो जाएगा। यहाँ पे देखिए t is equal to zero पे इस तरफ से वेव चला था पॉजिटिव में, ठीक है, अब ठीक उसके उल्टा चलेगा निगेटिव में, ठीक इसके उल्टा चलेगा निगेटिव में t बाई टू पे, ठीक है। और आ, सेम उसके तरह से अगर ये वाला चीज़ ऐसे जा रहा है तो इस तरफ से आने वाला चीज़ भी इसके उल्टा हो जाएगा इस तरफ से, तो ये जाएगा इस तरफ से। और फिर सेम वही हाल हो गया, यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट मैक्सिमम है, दोनों मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट है, दोनों इक्वल amplitude है, इक्वल amplitude है, अपोजिट है, दोनों कैंसिल करेगा, रिजल्टेंट वेव एक स्ट्रेट लाइन मिलेगा, मतलब कोई वेव नहीं मिलेगा। पैटर्न कैसा है, स्ट्रेट लाइन। और स्ट्रेट लाइन होने का मतलब इस पे जितना पॉइंट है ये सारा पॉइंट हमारे पास क्या रहेगा, फिक्स रहेगा, मीन पोजीशन पे रहेगा। जितना पार्टिकल है वो पार्टिकल क्या रहेगा, अपने अपने मीन पोजीशन पे रहेगा। टी बाई टू के लिए हो चुका है। आगे बढ़ेंगे थ्री टी बाई फोर के लिए देखेंगे तो जैसा हम लोगों ने टी बाई फोर के लिए देखा, टी बाई फोर के लिए देखा, जैसा देखा हम लोगों ने टी बाई फोर के लिए, ठीक इसका उल्टा होगा ये, ठीक है, ठीक इसका उल्टा होगा ये। और फिर जीरो के लिए जैसा देखा, टी बाई टू के लिए जैसा देखा, वैसा ही टी के लिए होगा। जीरो से लेके टी तक क्या होता है, एक टाइम पीरियड पूरा होता है, एक वेव या एक ऑसिलेशन का टाइम पीरियड ये है टी, टी टाइम पीरियड और वेवलेंथ लैम्डा तो हम लोगों ने माना हुआ है शुरू में ही। तो टी टाइम पीरियड जीरो से लेके टी तक हम लोगों ने क्या किया, अलग अलग टाइम पीरियड पे चेक किया, तो हम लोगों को जीरो पे और टी बाई टू पे और टी पे स्ट्रेट लाइन मिला।
ठीक है, ये भी देखिए यहाँ पे भी हम लोगों को क्या मिल रहा है, स्ट्रेट लाइन मिल रहा है।
ये हो चुका
हमारे पास स्ट्रेट लाइन आ चुका है जीरो टी और टी बाई टू पे स्ट्रेट लाइन मिल चुका है। और जो टी बाई फोर था और टी बाई फोर के जैसा ही थ्री टी बाई फोर के लिए भी आया हमारे पास, तो उन लो-, उसको हम लोगों ने फिगर में देख, देख लिया है। आपको स्क्रीन पे एक स्क्रीन, स्क्रीनशॉट दिखाया जा रहा है, एक फिगर दिखाया जा रहा है, आप उसको स्क्रीनशॉट ले लीजिए और अपने कॉपी में बना लीजिएगा अगर ये इतना फिगर नहीं बनाना है तो, ठीक है। उसी में एक लाइन में एक ही पेज में सारा कुछ बना लीजिएगा उसी के हिसाब से जो फिगर स्क्रीन पे आपको दिखाई दे रहा है। अगर इस चीज़ को समझने का कोशिश करें तो जो भी चीज़ हम लोगों ने कहा है वही चीज़ यहाँ पे लिखा गया है। फिगर वन के बारे में बात कर रहा है, फिगर वन के बारे में बात कर रहा है तो वही चीज़ लिखा गया है कि amplitude क्या है, आ, सेम है दोनों का, फ्रीक्वेंसी वगैरह सब सेम है। तो सुपर पोजीशन क्या करेगा, डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस देगा, और डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस देने का मतलब है कोई amplitude नहीं, कोई वेव ही नहीं मिलेगा उस समय में। तो रिजल्टेंट डिस्प्लेसमेंट कर्व जो है वो एक स्ट्रेट लाइन होगा हमारे पास। स्ट्रेट लाइन होने का मतलब है particle of the medium are at their mean position, अपने अपने फिक्स पॉइंट पे मीन पोजीशन पे रहेगा। ठीक उसी तरह इन सब के लिए लिख दिया गया है, इन सब के लिए लिख दिया गया है, ठीक है। और node Antinode के बारे में लिख दिया गया है।
तो अब
node जो फिगर आप लोगों ने देखा उसी चीज़ को हम लोगों ने वीडियो में जो है वो समझाने की कोशिश किया है। तो उम्मीद है कि वो वीडियो भी आपको समझ में आ जाए और एक इमेजिनेशन, एक कल्पना के तौर पर जो है आप कर सकें कि कैसे stationary wave बन रहा है और क्या-क्या पॉइंट हम लोग बताए हैं तो वो वहाँ पे दिख रहा है या फिर नहीं दिख रहा है, ठीक है। तो उसी चीज़ को वीडियो में देख लेते हैं, उसके बाद आगे बढ़ते हैं कंक्लूजन पे, क्या चीज़ जो है वो क्या होगा, node क्या होगा, क्या चीज़ क्या सब जो है वो लिखा गया है, फिर प्रॉपर्टीज़, characteristics, ये सारा चीज़, ठीक है। तो वीडियो देखिए, उसके बाद आगे बढ़ते हैं।
तो हम लोगों ने formation of standing wave देखा, कैसे बनता है, फिगर के थ्रू हम लोगों ने बना के देखा। अब हम लोग जो है वो थोड़ा सा विजुअलाइज करने की कोशिश करते हैं, यहाँ देखने का कोशिश कर रहे हैं कि आ, कैसे जो है वो एक्चुअली में फॉर्म होता है, जो हमारा standing wave है या stationary wave है, कैसा होता है, कैसा फॉर्म होता है। जैसा हम लोगों ने फिगर में देखा ऐसा ही हम लोग यहाँ पे देखने वाले हैं, ताकि आपको जो है वो अच्छे से एक इमेजिनेशन आप जो है वो थोड़ा सा कल्पना कर सके कि कैसे तरह से वो दिखाई देता है, ठीक है। अगर आप लोगों ने पहले अच्छे से पढ़ा हुआ है तो कोई दिक्कत नहीं है। तो हम लोग यहाँ क्या करते हैं, देखिए यहाँ पे जैसे हम लोगों ने फिगर बनाया है वैसे ही है। इस तरफ से क्या है, एक फ्री एंड है, और इस तरफ से मान लीजिए यहाँ पे कोई दीवार है या कुछ ऐसा जो है वो जिससे हम लोगों ने क्या किया, ये एक रस्सी मान लीजिए, ठीक है। ये जो लाइन दिख रहा है आपको, ये एक रस्सी मान लीजिए, और ये वाला जो चीज़ है हमारे पास, ये हमारे पास इसी से बंधा हुआ है, ठीक है। इससे आगे नहीं जाएगा, ये बंधा हुआ है, ये एंड है इसका, ठीक है। तो इस पे हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से इस तरफ से, जिस तरफ से फ्री एंड है इस तरफ से हम लोग क्या करेंगे, इस रस्सी को उछालना शुरू करेंगे ऐसे ऊपर नीचे, ठीक है। यहाँ से जैसे हाथ से पकड़ के और एक बार ऐसे छोड़ देते हैं तो ये क्या करने लगता है, ऐसे ऐसे करने लगता है, ठीक है। वही हम लोग काम करेंगे। तो इसको हम लोग क्या करेंगे, इंसिडेंट वेव दे रहे हैं। यहाँ पे देखिए इंसिडेंट वेव लिखा हुआ है, इस पर हम लोग क्लिक करेंगे, इसका इंसिडेंट वाला जो वेव है वो स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है।
तो इंसिडेंट वेव यहाँ पे स्टार्ट हो चुका है। अब हम लोग देखिए यहाँ पे इंसिडेंट वेव हम लोग का पास ऐसे है, ठीक है, और टी बाई फोर हम लोगों ने लिया है। यहाँ पे ऑप्शन दूसरा नहीं है, यहाँ पे ऑप्शन दूसरा नहीं है, हम लोगों ने फिगर टी बाई फोर का लिया हुआ है, तो टी टी बाई फोर का ऑप्शन एक यहाँ पे दिया हुआ है, तो हम लोगों के पास यहाँ पे आ, समझना आसान रहेगा, ठीक है। तो टी बाई फोर हम लोगों ने सेलेक्ट किया और बाकी भी आप इसी तरह से समझ सकते हैं। तो टी बाई फोर को हम लोगों ने सेलेक्ट किया। इंसिडेंट वेव ये जो लाल वाला बन रहा है वो क्या है, इंसिडेंट वेव, ठीक है। जो हम लोगों ने रस्सी को जब पकड़ के खींचा है तो वो हमारे पास ऐसे तरह से वेव बना रहा है। अब दूसरा है रिफ्लेक्टेड वेव, यानी कि जो यहाँ से ये जो दीवार होगा या जिस भी चीज़ से बांधा हुआ है इससे टकरा के जो वापस आएगा यही वेव, वो कैसे है यहाँ पे उसको देखते हैं। तो ये रिफ्लेक्टेड वेव है, इसको हम लोग क्या करते हैं यहाँ पे क्लिक करते हैं, ठीक है। तो ये देखिए रिफ्लेक्टेड वेव जो यहाँ से जो टकरा के आ रहा है वो वेव कुछ इस तरह से आ, क्या कर रहा है हमारे पास प्रोपेगेट कर रहा है, ठीक है। तो ये हमारे पास रिफ्लेक्टेड वेव है ब्लू कलर वाला, ठीक है। अब क्या करते हैं, इन दोनों का इन दोनों का जो इन दोनों का जो सुपर पोजीशन होगा, दोनों मिल के जो वेव बनाएगा उसको देखते हैं वो कैसा वेव बनाएगा। तो सबसे पहले ये रिजल्टेंट standing wave है, इस पे हम लोग क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आ, क्लिक करते ही हम लोग को एक रिजल्टेंट वेव दिखाई देगा। कैसा वेव दिखाई देगा, ब्लैक कलर का। यहाँ पे देखिए ब्लैक कलर का ये जो इन दोनों को मिलके ये लाल वाला क्या था, standing wave, और ये जो रिफ्लेक्टेड वेव है यानी कि इधर से जो टकरा के आ रहा है, इधर से जो आ रहा है, ठीक है, ये बी वाला वेव और ये ए वाला वेव, जो वन वाला वेव है और ये ब्लू वाला जो है वो टू वाला वेव, ठीक है, यानी कि बी वाला वेव जो हम लोगों ने फिगर में लिया हुआ था। तो ये दोनों ऐसे टकराने के बाद ये जो रिजल्टेंट वेव है इसका ये रिजल्टेंट वेव ऐसे बना। रिजल्टेंट वेव कैसे बना, ऐसे बना, ठीक है। तो अब इस चीज़ को देखिए कैसे चल रहा है, ये कैसे चल रहा है। तो इसको हम लोग क्या करते हैं, सबको हटाते हैं, ठीक है। सबको हटाने के बाद हम लोग क्या कर रहे हैं, इस फिगर को हम लोग क्या कर रहे हैं, चलाते हैं, ठीक है। फिगर को हम लोग क्या कर रहे हैं, चलाते हैं। तो इंसिडेंट वेव देखते हैं। अब ये इंसिडेंट वेव क्या करिए, आगे बढ़ना मतलब कि चलना स्टार्ट हुआ, ठीक है। अब क्या करेंगे, ये जो रिफ्लेक्टेड होगा यहाँ से रिफ्लेक्ट होके जो वापस जाएगा उसको देखते हैं। तो उस चीज़ को भी हम लोग देखना शुरू कर दिए। ऐसे वो क्या कर रहा है, रिफ्लेक्ट हो रहा है। लाल वाला जो है वो इंसिडेंट वेव है, वो ऐसे आ रहा है और ये ऐसे यहाँ से टकरा के क्या हो रहा है, रिफ्लेक्ट हो रहा है, ये रिफ्लेक्टेड वेव, ठीक है। अब क्या करेंगे, इन दोनों का इंसिडेंट, दोनों का सुपरपोजिशन देखेंगे कि कैसा सुपरपोजिशन बन रहा है, दोनों मिला के कैसा वेव बन रहा है। तो दोनों मिलाने के बाद जो रिजल्टेंट standing wave बनेगा वो कुछ ऐसा बन रहा है, ठीक है, वो कुछ ऐसा बन रहा है, ठीक है। अगर हम इसको स्लो मोशन में देखें, इसको अगर जो रिजल्टेंट वेव है इसको अगर स्लो मोशन में देखें तो देखिए ये जो जितना डॉट आपको दिख रहा है, ये जो ब्लैक कलर का डॉट दिख रहा है, ये ब्लैक कलर का डॉट पार्टिकल है, ठीक है। ये जो ब्लैक कलर का डॉट है ये पार्टिकल है, इसको पार्टिकल समझिए, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए, ये जो देखिए ये क्या हुआ, जीरो पे आया, फिर से क्या कर दिया, ऑसिलेट करना शुरू किया। यहाँ पे एक बार क्या किया, यहाँ पे मैक्सिमम amplitude हुआ, यहाँ पे मैक्सिमम amplitude निगेटिव direction में, यहाँ पे मैक्सिमम amplitude पॉजिटिव direction, यहाँ मैक्सिमम amplitude निगेटिव direction, यानी कि एक तरह से एक बार ये क्या कर रहा है, इस तरह से मैक्सिमम amplitude, यहाँ पे एक मैक्सिमम amplitude, ठीक है।
अब इसको Antinode और node समझने के लिए यहाँ पे पॉइंट दिया हुआ है। अगर हम लोग इस, इसको हटा दे, ये जो वेव है हमारे पास, ये वाला चीज़ को अगर हम लोग हटा दे तो यहाँ पे आपको दिखाई देगा ये एन जो लिखा हुआ है ये node है और ए जो लिखा हुआ है वो Antinode है। एन जो है वो क्या है, node है, और ए क्या है, Antinode है। तो आपको दिख रहा होगा कि ये जो यहाँ पे node पे जो पॉइंट आपको दिख रहा है, node पे जो पार्टिकल आपको दिख रहा है, ये जो पॉइंट दिख रहा है, इस पॉइंट पे ये जो पार्टिकल है वो मूव ही नहीं कर रहा। अगर इसको आप ठीक से देखें तो ये पार्टिकल यहाँ से हिल ही नहीं रहा, ये फिक्स है, ये फिक्स हो गया है। और बाकी जो पार्टिकल है इन दोनों के बीच में, इस node से इस node के बीच में यहाँ पे जो पार्टिकल है, ये देखिए ये क्या कर रहा है, ऑसिलेट कर रहा है, ये वेव में आ रहा है, इसका amplitude चेंज हो रहा है, इसका amplitude यहाँ पे इस पार्टिकल का मैक्सिमम amplitude है, ठीक है, यहाँ पे मैक्सिमम amplitude है। और इस मैक्सिमम amplitude वाला पॉइंट को हम लोगों ने क्या कहा है, Antinode कहा है, ठीक है। Antinode यहाँ पे देखिए दिया हुआ ए, यानी कि इसका यहाँ पे जो मैक्सिमम amplitude है इसको हम लोगों ने क्या कहा, Antinode. अब ये Antinode यहाँ से भी हो सकता है, देखिए एक बार क्या हुआ, ये इस तरफ गया ऊपर और एक तरफ से क्या हुआ, नीचे आया। अब यहाँ पे देखिए हम लोगों ने टी बाई फोर के लिए लिया हुआ है और बाकी के देखिएगा तो उसी तरह से देखिए एक बार क्या हुआ, यहाँ पे धीरे धीरे कम होते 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 यहाँ पे क्या हुआ, इसको जीरो हो गया, ठीक है। ये क्या हो गया, जीरो हो गया। ये यहाँ पे कोई वेव नहीं बन रहा, जितना पार्टिकल था ये सारा का सारा पार्टिकल क्या हो गया, अपने अपने मीन पोजीशन पे है। यहाँ पे कोई डिस्प्लेसमेंट नहीं हो रहा है, किसी का डिस्प्लेसमेंट नहीं हो रहा है, कोई amplitude आपको देखने को नहीं मिल रहा है, ठीक है। और node, node point, node point, दो node पॉइंट के बीच में एक Antinode पॉइंट आपको देखने को मिल रहा है। यहाँ पे दो node पॉइंट के बीच में एक Antinode और दो Antinode पॉइंट के बीच में एक node, ठीक है। उल्टा है दोनों, दोनों एक दूसरे का उल्टा है। node यानी नो डिस्प्लेसमेंट, ऐसे ही तो आपको बता ही दिया गया था। अब इस फिगर के हिसाब से आपको हो सकता है कि जो फिगर हम लोगों ने देखा है, जो नोटबुक में, नोट, जो नोट्स में हम लोगों ने फिगर बनाया हुआ है, उसको आप इस तरह से समझ पा रहे होंगे, ठीक है। एक वेव इधर से आया, ठीक है, ये इंसिडेंट वेव चलना शुरू हुआ, और दूसरा हमारे पास क्या है, ये हमारे पास रिफ्लेक्टेड वेव है जो टकरा के वापस आया, ठीक है। तो इसको अगर हम लोग फास्ट करें तो फास्ट में देखिए कैसा दिखता है। तो फास्ट में हम लोगों को ऐसा कुछ दिख रहा है। इसी चीज़ को स्लो मोशन और स्लो मोशन में हम लोग करके देख सकते हैं कैसा वेव हम लोगों के पास फॉर्म हो रहा है। और ये, ये जो पॉइंट है, ये जो पॉइंट है, ये कहीं पे डिस्प्लेस नहीं हो रहा है, ये node वाला पॉइंट है, इस पॉइंट को ध्यान में रखिए, ये पॉइंट कहीं पे डिस्प्लेस ही नहीं हो रहा है, इसका कोई डिस्प्लेसमेंट हो ही नहीं रहा है, ये जो node वाला है, ठीक है। तो ये जो है आ, क्या होता है, यहाँ पे waves के थ्रू ही, पार्टिकल के थ्रू ही एनर्जी ट्रांसफ़र होता है, तो पार्टिकल आगे बढ़ ही नहीं रहा है, इसका मतलब एनर्जी ट्रांसफ़र हो ही नहीं रहा है, ठीक है। तो ये सारा चीज़ हम लोग अब आगे डिस्कस करते हैं, आगे के थ्रू जो कैरेक्टरिस्टिक या प्रॉपर्टी है उसके थ्रू हम लोग देख लेंगे, जो जो वहाँ पे लिखा हुआ है उस प्रॉपर्टी को भी जान लेंगे कि standing wave का प्रॉपर्टी या फिर कैरेक्टरिस्टिक जो मेन कैरेक्टरिस्टिक्स है वो क्या सब है, ठीक है। तो इस फिगर को बंद करते हैं और चलते हैं अपने फिर से उसी नोट्स के PDF पे।
तो वीडियो देखने के बाद जीरो से लेके टी तक जो हम लोगों ने अलग अलग टाइम पीरियड पे फिगर देखा, उस फिगर को डिस्कस जो हम लोगों ने किया, उससे हम लोग क्या कर सकते हैं, नोट ये कर सकते हैं कि that the particles of medium such as P two P four six, मतलब कि पॉइंट टू फोर सिक्स पे जो या फिर आगे उसको बढ़ाएंगे तो एक्सेट्रा इसीलिए लिखा गया, अगर waves को आगे बढ़ाएं तो लेंथ को आगे करें तो, तो टू फोर और सिक्स जो है वो एक ही पोजीशन पे रह रहा था, वो हिल डोल नहीं कर रहा है। सब फिगर में अगर आप देखिएगा तो टू फोर सिक्स जो है वो अपने पोजीशन पे रह रहा है, वो रिजल्टेंट वेव जब बनता है तो अपना पोजीशन वो छोड़ नहीं रहा है, ठीक है। जो waves हो रहा है, जो मोशन हो रहा है, उसमें ये मोशन नहीं कर रहा है, ये पॉइंट मोशन नहीं कर रहा है, अपने मीन पोजीशन पे फिक्स है, यहाँ पे जीरो डिस्प्लेसमेंट है। और इसी चीज़ को हम लोग क्या बोलते हैं, नोड्स बोलते हैं। और जहाँ पे जीरो डिस्प्लेसमेंट नहीं है यानी मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट है, जहाँ पे क्या हो रहा है वन थ्री फाइव सेवन ये जो पॉइंट है वो वाइब्रेट कर रहा है simple harmonically about their mean position. और हाँ, यही चीज़ आप लोगों को बताया गया था कि एक ही पोजीशन के अबाउट, जैसे ये node पॉइंट हो गया, ये node पॉइंट हो गया, अगर कोई ऑसिलेशन यहाँ से यहाँ तक हो रहा है, कोई वेव यहाँ से यहाँ तक हो रहा है, तो इसमें जो पार्टिकल है इसके इसके बीच में जो ये लाल वाला से मान लीजिए ये पार्टिकल हम लोगों ने बना दिया, तो ये जो पार्टिकल है ऑसिलेट तो कर रहा है लेकिन इसका जो पोजीशन है वो चेंज नहीं हो रहा है, ये अपने मीन पोजीशन के अबाउट ही क्या कर रहा है, हार्मोनिक ऑसिलेशन कर रहा है, फिक्स पोजीशन पे ही हार्मोनिक ऑसिलेशन कर रहा है। ऑसिलेशन तो कर रहा है लेकिन एक ही पोजीशन के अबाउट क्या कर रहा है, ऑसिलेशन कर रहा है। मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट देने वाला जो पॉइंट है हमारे पास वो क्या है, Antinode है, ठीक है। तो रिजल्टेंट वेव, तो इसी इसी को देखते हुए हम resultant wave of the position of particle of minimum of minimum and maximum displacement are definite.
वही चीज़ है दो।
Minimum and maximum displacement जो पार्टिकल का हो रहा है उसका पोजीशन क्या है, वो डेफिनेट है, एक ही पोजीशन है, वो पोजीशन चेंज नहीं हो रहा है। वाइब्रेशन तो हो रहा है लेकिन पोजीशन चेंज नहीं हो रहा है, यानी कि जो waves है वो प्रोपागेट नहीं कर रहा है मीडियम में। प्रोपागेट नहीं करने का मतलब है विस्तार नहीं कर रहा है। अगर एक पॉइंट कुछ यहाँ पे था तो अगले बार में वो पॉइंट यहाँ पे आ जाना चाहिए था, लेकिन ऐसा नहीं हो रहा है, पॉइंट आगे नहीं बढ़ रहा है, पार्टिकल्स मोशन तो कर रहा है लेकिन एक ही जगह पे, ठीक है, एक ही मीन पोजीशन के अराउंड जो है वो क्या कर रहा है, मोशन कर रहा है। तो जो जैसे कि आप लोगों को पता है जो पार्टिकल्स होता है वो अपने साथ कुछ एनर्जी कैरी करता है और वो पार्टिकल्स जब मूव करेगा, जब वो पार्टिकल ट्रेवल करेगा तो अपने साथ एनर्जी को भी ट्रेवल करवाएगा। तो एनर्जी ट्रेवल होगा तब जब पार्टिकल ट्रेवल करेगा, पोजीशन जब इसका चेंज होगा। लेकिन यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं हो रहा है, तो यानी कि एनर्जी यहाँ पे कोई ट्रांसफ़र होगा ही नहीं, एनर्जी कुछ ट्रांसफ़र यहाँ पे हो ही नहीं रहा होगा, ठीक है।
प्रॉपर्टी में आगे लिखा गया है, उस स्विच को वहाँ पे समझ लेंगे। तो जी जो रिजल्टेंट वेव, जो रिजल्टेंट हम लोगों ने, जो फिगर हम लोगों ने बनाया जीरो से लेके टी तक, जीरो से लेके टी तक जो डिफरेंस कुछ कुछ लेके T by four, T by two, three by three, T by four, T, ये सब लेके जो हम लोगों ने बनाया उसको यहाँ पे लिख दिया गया है। ये जो स्ट्रेट लाइन वाला है, यहाँ पे जो स्ट्रेट लाइन वाला पैटर्न जो बन रहा है वो जीरो पे, टी बाई टू पे और टी पे बन रहा है। उसके बाद टी थ्री बाई फोर के लिए ऐसा कुछ पैटर्न हम लोगों को बना था और टी बाई फोर के लिए कुछ ऐसा पैटर्न बना हुआ था, उसी चीज़ को यहाँ पे दिखा दिया गया है। आप यहाँ पे node लिख दीजिए, यहाँ पे एन लिख दीजिए, यहाँ पे एन लिख दीजिए, क्योंकि ये node है, ये फिक्स पॉइंट है, यहाँ पे कोई डिस्प्लेसमेंट नहीं है। node यानी नो डिस्प्लेसमेंट यानी जीरो डिस्प्लेसमेंट। और Antinode, ये जो ए है, ए एन लिख दीजिए यहाँ पे, Antinode, Antinode यानी कि ऐसा पॉइंट जहाँ पे डिस्प्लेसमेंट मैक्सिमम है, स्ट्रेन मिनिमम है, ठीक है। तो वही चीज़ यहाँ पे लिखा गया है टू फोर सिक्स जो है वो always remain at the mean position, या फिर डिस्प्लेसमेंट जो है वो पॉइंट का मिनिमम या जीरो है, are called nodes. Node is a point of zero displacement and minimum strain. ठीक इसका उल्टा anti node is a point where displacement is maximum and strain is minimum. अब ये समझ लीजिए, ये जो node है, ये एक लाइन हम लोगों ने बनाया और ये हम लोगों ने ये पॉइंट बना दिया, ये पॉइंट, ये पॉइंट, ये पॉइंट, ये पॉइंट, इसी तरह से आगे भी पॉइंट बना सकते हैं। अब हम लोग क्या कर दिए, आ, इस waves यहाँ से यहाँ तक क्या कर दिए, waves कुछ बना दिए, ठीक है, एक waves बना दिए। अब इसको यहाँ से Antinode और node का बीच का डिफरेंस समझ लेते हैं। तो ये node है एन, ये एन, ये एन, ये एन, ये एन, एन पॉइंट है नोड्स, ठीक है। और ये मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट वाला पॉइंट क्या है, Antinode, ए एन, ठीक है, ए एन, ये मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट वाला पॉइंट, ठीक है, ये मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट वाला पॉइंट है ए एन, ए एन, ठीक है। अब समझते हैं क्या हो रहा है यहाँ पे। ये क्या क्या रहा है कि दो नोड्स के बीच, एक node के बाद दो दूसरा node आएगा, एक node के बाद दो दूसरा node आएगा, उसके बीच का जो पाथ डिफरेंस या डिस्टेंस होगा वो लैम्डा बाई टू होगा। एक node से दूसरे node का पाथ डिफरेंस या फिर डिस्टेंस लैम्डा बाई टू होगा। एक node से दूसरा node, दूसरा से तीसरा node, तीसरा से चौथा node, ठीक है, ऐसे जाते रहेंगे तो एक node से जो दूसरा node आएगा उसके बीच का पाथ डिफरेंस या फिर डिस्टेंस लैम्डा बाई टू होगा। ठीक उसी तरह हमारे पास Antinode, एक Antinode से दूसरे Antinode तक, एक Antinode से दूसरे Antinode तक का पाथ डिफरेंस या फिर डिस्टेंस लैम्डा बाई टू होगा, ठीक है, समझ गए। यानी node से node, node तक लेके एक node से दूसरा node लैम्डा बाई टू के डिस्टेंस पे, एक Antinode से दूसरा Antinode lambda by two के डिफरेंस पे, डिस्टेंस पे, ठीक है। अब एक node से node और Antinode से Antinode का डिस्टेंस तो हम लोगों ने समझ लिया क्या है, लैम्डा बाई टू है। अब एक Antinode और node, एक Antinode और node जो हमारे पास है, एक Antinode, यहाँ पे एक सेकेंड, एक Antinode और node के बीच का जो डिफरेंस होगा, जो पाथ डिफरेंस होगा, वो लैम्डा बाई फोर होगा, ठीक है। node से node का डिफरेंस क्या था, लैम्डा बाई टू, या फिर Antinode से Antinode का बीच का डिफरेंस क्या था, लैम्डा बाई टू। लेकिन Antinode से node दोनों अलग अलग जब है तो Antinode से node या node से Antinode के बीच का डिफरेंस हमारे पास लैम्डा बाई फोर रहेगा। इस चीज़ को याद रखना है, ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। तो ये हो गया हमारे पास formation of stationary wave, कैसे waves बनता है, क्या क्या पॉइंट है, ये सारा जानकारी आपको मिल गया होगा। अब इसी के बेस पे हम लोग क्या करेंगे, अपना charactistics या properties लिखेंगे, यानी कि stationary waves का जो मेन charactistics या properties है उसको देख लेते हैं फटाफट से और वीडियोस को ख़त्म करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग को जो है वो मैथमेटिकल या एनालिटिकल मेथड भी देखना है सेम चीज़ का। इसी चीज़ को हम लोग देखेंगे मैथमेटिकली या फिर एनालिटिकली, यानी इक्वेशन के रूप में, इक्वेशन लिख के, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले आपको यहाँ पे waves बनता कैसे वो लिख देना है। दो सुपरपोजिशन, दो waves का सुपरपोजिशन होता है और उल्टे डायरेक्शन में दोनों waves चलता है, दोनों का क्या है amplitude फ्रीक्वेंसी वगैरह बराबर होता है। उसके बाद दोनों का जो रिजल्टेंट वेव होता है वो होता है stationary wave, वैसे बनता है stationary wave. Stationary wave bounded medium में बनता है, लिख देना है। Antinode node जो है वो एक के बाद एक बनता है, यानी एक बना node तो फिर बनेगा Antinode, फिर बनेगा node, फिर बनेगा Antinode, ठीक है। तो ऐसे बनता है node और Antinode. node क्या होता है, वो पोजीशन होता है जहाँ पार्टिकल मीन पोजीशन पे ही रहता है, डिस्प्लेसमेंट जीरो रहता है। Antinode क्या है, पोजीशन वो जहाँ पे पार्टिकल जो है वो वाइब्रेट करता है मैक्सिमम amplitude के साथ, ठीक है, मिनिमम स्ट्रेन रहता है। These wave do not propagate, ये ये जो रिजल्टेंट वेव या stationary wave है, ये stationary wave क्या होता है, इसका विस्तार नहीं होता है, प्रोपेगेट नहीं करता है मीडियम में, एक ही प्लेस पे, एक ही सेगमेंट में, एक ही हिस्सा में, एक ही पोजीशन के अबाउट वाइब्रेट करते रहता है, ठीक है। These wave do not transmit energy, ये कोई एनर्जी ट्रांसमिट नहीं करता है मीडियम में, ठीक है। देयरफॉर इसको stationary wave कहा जाता है। stationary का मीनिंग ही आप समझ लीजिए रुका हुआ या फिर ऐसा रुका हुआ जैसा, ठीक है। The amplitude of vibration gradually increases from zero to maximum from node to anti node. इसका मतलब क्या हुआ, एक node यहाँ पे ले लीजिए, एक node यहाँ पे ले लीजिए, एक node यहाँ पे ले लीजिए, ठीक है। तो एक node हम लोगों ने यहाँ पे node बना लिया, तो देखिए node से मान लीजिए ये waves कुछ ऐसा है, ठीक है। तो ये node से और ये नोड्स और ये नोड्स, यहाँ पे क्या बोल रहा है, ग्रेजुअली इंक्रीज, धीरे धीरे एक node से दूसरे node के तरफ, एक node से Antinode के तरफ, ये हम लोग Antinode भी बना लेते हैं समझने के लिए। यहाँ पे Antinode हो गया, ये Antinode हो गया, ठीक है, ये ए एन हो गया, ये एन हो गया, ये एन है, ये एन है, ये ए एन है।
तो अगर इस चीज़ को समझे तो क्या बोल रहा है कि node से लेके Antinode तक धीरे धीरे क्या कर रहा है, वाइब्रेशन amplitude जो है वो बढ़ रहा है, ठीक है। node से लेके Antinode तक धीरे धीरे वाइब्रेशन बढ़ेगा, फिर Antinode से node तक धीरे धीरे वाइब्रेशन घट जाएगा और node पे जाके जीरो हो जाएगा, ठीक है, node पे जाके जीरो हो जाएगा। फिर node से Antinode तक बढ़ेगा, फिर node से Antinode तक बढ़ेगा, मैक्सिमम amplitude होगा, फिर धीरे धीरे Antinode से node तक जो है वो जीरो हो जाएगा, ठीक है। सेम वही चीज़ कहा जा रहा है इसके बारे में और कुछ नहीं किया गया है। वही चीज़ लिखा हुआ है, node जो है वो फिक्स पॉइंट होता है, Antinode जो है वो फ्री एंड होता है। The distance between two consecutive node and antinode is lambda by 2, while the distance between node and nearest antinode is lambda by 4. दो नोड्स के बीच में एक Antinode होता है, वो आप लोगों को बता ही दिया गया। एक node यहाँ, एक node यहाँ, एक node यहाँ मतलब बना लीजिए तो ये सर एक node से दूसरे node के बीच में एक Antinode आ रहा है, ठीक है, वही चीज़ कह रहा है, एक node से दूसरे node के बीच में एक Antinode आता है, ठीक है। All the particle except node, nodes को छोड़ के, नोड्स पे जो पार्टिकल होगा या फिर node पॉइंट को छोड़ के बाकी जितना भी पार्टिकल्स है वह वाइब्रेट करता है सिंपल हार्मोनिकली, यानी ये SHM करता है सेम पीरियड के साथ, लेकिन amplitude अलग अलग रहेगा। जो हम जैसा कि हम लोगों ने वीडियो में देखा ऐसे कुछ जो है वो amplitude कर रहा था, ठीक है। अगर ठीक से बनाते हैं इसको जो है वो हम लोग ऐसे क्या है amplitude कर रहा था, amplitude को अगर हम लोग ठीक से बना लेते हैं ऐसे, ठीक है। अब इसको जो है वो पार्टिकल को रूप में दे देता है, जैसे ये रेड वाला जो है वो इसके ऊपर पार्टिकल है, ठीक है, ये रेड वाला उसके ऊपर पार्टिकल है, और यहाँ हम लोग क्या कर लेते हैं नोड्स, नोड्स बना लेते हैं, ये नोड्स बना लेते हैं, ठीक है, समझने में आसानी होगा। तो ये लाल वाला जो पार्टिकल है, ठीक है, लाल वाला जो पार्टिकल है यहाँ देख लीजिए, लाल वाला जो पार्टिकल हम लोगों ने बनाया, ये पार्टिकल वाइब्रेट तो कर रहा है, ठीक है, वाइब्रेट कर रहा है, सेम पीरियड के साथ वाइब्रेट कर रहा है, लेकिन इसका amplitude, इसका amplitude, इसका amplitude, इसका amplitude, इसका amplitude, इसका amplitude, इसका, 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 सबका क्या होगा, अलग अलग होगा, ठीक है। वही चीज़ ये कह रहा है, वही चीज़ क्या कर रहा है, ये वाला चीज़ वही कह रहा है कि डिफरेंट amplitude के साथ ऑल द पार्टिकल्स वाइब्रेट करेगा, लेकिन नोड्स पे जो कोई वाइब्रेशन नहीं होगा, ठीक है। जनरल रिप्रेजेंटेशन साइन के साथ जो रिजल्टेंट वेव बनता है, जो रिजल्टेंट वेव बनेगा उसको साइन कर्व के साथ जो है वो दिखा सकते हैं। साइन कर्व के साथ जनरल जो कर्व बन रहा है उसको साइन कर्व के साथ हम लोग दिखा सकते हैं, जो पैटर्न बन रहा है, लेकिन स्ट्रेट लाइन में दो बार जो है वो, या फिर जितना बार हम लोगों को देखने को मिला एक टाइम पीरियड में, एक टाइम पीरियड में दो बार क्या होता है, स्ट्रेट लाइन आता है, वो हम लोगों ने देखा। वेलोसिटी और acceleration of all the particles, यहाँ पे वही चीज़, अब दो चीज़ लिखा हुआ है, आप, आपको कम लगे तो इंटरनेट से सर्च करके और लिख लीजिएगा प्रॉपर्टी, या फिर कोई सिंपल प्रॉपर्टीज आपको देखने को मिले, सिंपल लाइन लिख मिले तो वो भी लिख लीजिएगा, उससे कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे जो हम लोगों को मिला वो चीज़ आप लोगों को इसी के हिसाब से लिख दिया गया। Velocity and acceleration of all the particles separated by distance lambda wavelength are the same of at a given instant. एक इंस्टेंट, गिवन इंस्टेंट पे जो पार्टिकल्स है उसका वेलोसिटी एक्सेलरेशन वो सेम है, वही चीज़ कह रहा है। At any instant the particle At any instant, the particle on either side of a node vibrate in opposite phase, that is the phase difference between them is zero. क्या क्या रहा है, एक node बना दिए, दूसरा node, तीसरा node, चौथा node यहाँ पे बना दिए। यहाँ पे देखिए ये क्या है, पार्टिकल है, ये नोड्स हम लोगों ने बनाया हुआ है और ये हमारे पास वाइब्रेशन है। तो ये क्या क्या रहा है, जो वाइब्रेशन होगा यहाँ पे हमारे पास जो वाइब्रेशन हो रहा है नोड्स के नोड्स के बाद जो वाइब्रेशन नोड्स के बाद जो पार्टिकल है किसी साइड पे, चाहे इस साइड के बात कीजिए, अगर इस इस node को ले तो अच्छे से समझ पाइएगा, चाहे इस साइड के पार्टिकल के बात कीजिए, चाहे इस साइड के पार्टिकल के बात कीजिए, क्या करेगा, अपोजिट direction में, अपोजिट फेज में क्या करेगा, वाइब्रेट करेगा। एक बार ऐसे तो एक बार ऐसे, एक बार ऐसे तो एक बार ऐसे, यानी कि दोनों का जो बीच का जो फेज डिफरेंस होगा वो 180 होगा। वही चीज़ कहने का कोशिश कर रहा है। तो इसी के साथ हम लोग हमारे पास जो है वो stationary wave का characteristics या properties खत्म होता है। कोई डाउट होगा तो नीचे कमेंट कर लीजिएगा, या फिर अगर यहाँ पे कुछ समझ नहीं आया या फिर कोई लाइन आपको जो है वो लिखने में आसानी नहीं लग रहा है तो उसको जो है वो फिर से सर्च करके आप जो है वो इसको एडिट कर लीजिएगा, अपने हिसाब से नोट्स बना लीजिएगा। ये PDF जो है वो आपको वीडियो अपलोड होने के एक दिन बाद तो टेलीग्राम पे भेज ही दिया जाता है। PDF से नोट्स बनाना है तो उसके लिए इंतज़ार करना पड़ेगा। फिलहाल वीडियो को समझना ज़्यादा ज़रूरी है, नोट्स आपने देख ही लिया, थियोरेटिकल बहुत ज़्यादा है, तो आगे बढ़ेंगे मैथमेटिकल या एनालिटिकल के लिए नेक्स्ट वीडियो में। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में अगले अपडेट के साथ LNMU Notes के यूट्यूब चैनल पे।